नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन ugc net exam 2020-21 इतिहास प्रैक्टिस सेट 304 में, जिसकी परीक्षा की तिथि है 6 और 8 अक्टूबर और 17 और 19 अक्टूबर को एग्जाम होगा। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट 303 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है ugcnet इतिहास के नाम से, और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो उसको भी आप लोग देखना न भूलें। इसके अलावा संपूर्ण इतिहास का एक मास्टर वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दिया हूं, उसमें सुमिलित करने वाले 500 काफ़ी अच्छे क्वेश्चन कलेक्शन है, तो उसको भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का भी लिंक दिया गया है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है, जजमानी व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित वक्तव्यों को देखें और इनमें कथनों में से कौन सा सही है ये ढूंढना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके ugc net में 60% क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कथन कारण कौन सही है इसमें। तो उसी पैटर्न पर जैसे सेम आपके ugc net के एग्जाम में पूछे जाते हैं उसी पैटर्न पर भी आपको क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा इसमें। तो जजमानी व्यवस्था के संदर्भ में पूछ रहा है, पहला देखिए दिया इसमें, महाराष्ट्र में ग्रामीण उत्पाद की अधिकतम मात्रा शिल्पियों द्वारा तैयार की जाती थी जो कृषकों के साथ संरक्षक संरक्षित रिश्तों से जुड़े होते थे। और दूसरा दिया इसमें, महाराष्ट्र और गुजरात में जजमानी व्यवस्था में केवल वे कार्य नहीं आते थे जो शिल्पियों द्वारा किए जाते थे तथा कृषि उत्पाद के पूरक होते थे। तो इसमें से कौन सा कथन सही है ये पूछ रहा है इसमें, जजमानी व्यवस्था के संदर्भ में ये बात कहा गया है। तो देखिए इसमें दोनों सही है, फर्स्ट और सेकेंड, इसका आंसर हो जाएगा सी, 1 और 2 इसमें दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर 2 है, तारा शंकर बंदोपाध्याय के उपन्यास गण देवता में निम्न में से किस एक प्रथा का पतन प्रदर्शित किया गया है? तो किस प्रथा का जो है पतन के प्रदर्शित किया गया है इसमें ये पूछ रहा है। इसमें जमींदारी प्रथा, रैयतवाड़ी प्रथा, जजमानी प्रथा या महलवाड़ी प्रथा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, जजमानी प्रथा।
तो जजमानी प्रथा क्या होती थी? देखिए, जजमानी प्रथा के अंतर्गत होता यह था कि कारीगर जो है अपने उत्पादन का एक निश्चित भाग गांव में किसान परिवार को देते थे और बदले में फसल का कुछ हिस्सा लेते थे। तो इसी को जो है जजमानी प्रथा कहा जाता था और ये प्रथा जो है विद्यमान थी और 1930 के दशक में इसको जो है गण देवता के उपन्यास जो है इसमें उसके बारे में वर्णन किया गया कि इसको समाप्त कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्न में से कौन लोकहितवादी के रूप में लोकप्रिय था? लोकहितवादी के रूप में लोकप्रिय था अक्षय कुमार दत्त, गोपाल हरि देशमुख, ईश्वर चंद्र विद्यासागर या महादेव गोविंद रानाडे। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा B, Gopal Hari Deshmukh. Question number चार है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है। केशव चंद्र सेन ने प्रोत्साहन दिया, इसके बारे में है ये दिया है विधवा विवाह को, <coughs> सॉरी अंतर्राष्ट्रीय विवाह को, पर्दा प्रथा के उन्मूलन को या स्त्रियों के उच्चतर विश्वविद्यालयी शिक्षा को। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा सभी चारों सही है। केशव चंद्र सेन ने प्रोत्साहन दिया था, विधवा विवाह को भी दिए थे, अंतर्जातीय विवाह को भी दिए थे, पर्दा प्रथा के उन्मूलन को भी दिए थे, स्त्रियों के उच्चतर विश्वविद्यालय शिक्षा को भी प्रोत्साहन दिए थे। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा, चारों इसमें कथन आपके सही हैं। क्वेश्चन नंबर पांच है, निम्न में से किसने 1890 में इंडियन सोशल रिफॉर्मर आरंभ किया? इंडियन सोशल रिफॉर्म कब? 1890 में। दिया ईश्वर चंद्र विद्यासागर, के वीरेशलिंगम या के एन नटराजन या एम जी रानाडे। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, के एन नटराजन ने। किसने किया था? के एन नटराजन ने। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, रैयतवाड़ी भू राजस्व प्रथा के बारे में है और इनमें से कौन सा कथन सही है? दिया है छोटे कृषकों के साथ बंदोबस्त किया जाता किया जाता था, ये तो सही है। दूसरा दिया है कृषकों को भूमि पर सभी अधिकार उपलब्ध थे बशर्ते कि वे एक निश्चित राजस्व का भुगतान करें जो राज्य के लिए ग्राम प्रमुख द्वारा एकत्र किया जाता था, ये गलत है। रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है राज्य के ग्राम द्वारा नहीं एकत्र किया जाता था, रैयतवाड़ी सीधे किसानों से सरकार कर वसूलती थी, तो ये गलत है। तीसरा देखिए इसमें दिया है बंदोबस्त किया जाता था तथा उसका निश्चित समय के लिए नवीनीकरण किया जाता था जिस दौरान रैयत को भूमि से बेदखल नहीं किया जा सकता, ये भी गलत है। केवल इसमें फर्स्ट वाला सही है, छोटे कृषकों के साथ ये बंदोबस्त किया जाता था, तो इसका आंसर हो जाएगा ये केवल एक इसमें सही है।
क्वेश्चन नंबर सात है, निम्न में से किसने बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में the economic history of India प्रकाशित की? The economic history of India प्रकाशित की तीसरी शताब्दी में, बीसवीं शताब्दी में, तीसरी नहीं है सॉरी, बीसवीं शताब्दी में जो है प्रारंभ में the economic history of India प्रकाशित की। दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, महादेव गोविंद रानाडे या रोमेश चंद्र दत्त। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, रोमेश चंद्र दत्त। तो रोमेश चंद्र दत्त की जो है, रमेश चंद्र दत्त नाम इनका, रोमेश यहाँ पर लिखा गया है। तो रमेश चंद्र दत्त की पुस्तक थी the economic history of India को भारत के आर्थिक इतिहास की पहली पुस्तक भी माना जाता है इनको। और इन्होंने जो है आर्थिक शोषण के बारे में लिखा है, विस्तार पूर्वक वर्णन किया गया इसमें। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्न में से कौन यूरोप की यांत्रिक घड़ी भारत में लाए थे तथा यह कब लाई गई थी? ये पूछ रहा है इसमें सत्रहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी, सोलहवीं शताब्दी में पुर्तगाली, अठारहवीं शताब्दी में डच, पंद्रहवीं शताब्दी में अंग्रेज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, सोलहवीं शताब्दी में कौन लाया था? पुर्तगाली लाए थे यांत्रिक घड़ी। क्वेश्चन नंबर नौ है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के उपरांत इलाहाबाद में एक दरबार में किसने भारत की सरकार को ग्रेट ब्रिटेन की सर्वोच्चता सत्ता द्वारा अधिग्रहित किए जाने की घोषणा की है? लॉर्ड ऑकलैंड, लॉर्ड केनिंग या लॉर्ड डलहौजी या लॉर्ड हार्डिंग। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है लॉर्ड केनिंग ने। क्वेश्चन नंबर दस है, लॉर्ड डलहौजी के प्रशासन काल में निम्न में से क्या एक घटित नहीं हुआ? तो क्या एक घटित नहीं हुआ ये पूछ रहा है इसमें। द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध तो हुआ था, कलकत्ता से आगरा टेलीग्राफ लाइन बिछाया गया ये भी हुआ था, बम्बई से थाने तक रेलवे खोला गया तो ये भी हुआ था, दिल्ली विश्वविद्यालय का स्थापना ये नहीं होता। डी वाला इसका आंसर हो जाएगा, दिल्ली विश्वविद्यालय की स्थापना जो है लॉर्ड डलहौजी के काल में स्थापित नहीं हुई थी। दिल्ली विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी लॉर्ड रीडिंग के कार्यकाल में, जिनका कार्यकाल था लॉर्ड रीडिंग का 1921 से 26 तक था। लॉर्ड रीडिंग के कार्यकाल में दिल्ली विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। 1922 में की गई थी दिल्ली विश्वविद्यालय, अगर पूछता है कब, तो 1922 में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, निम्न में से किसने टीपू सुल्तान के साथ श्रीरंगपट्टनम की संधि संपादित की थी? टीपू सुल्तान के साथ तो किसने की थी ये? हेस्टिंग, कार्नवालिस, वेलेजली, डलहौजी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, कार्नवालिस ने। तो ये तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में हुआ था श्रीरंगपट्टनम की संधि। और तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? 1790 से बानवे के बीच में हुआ था, यानी मध्य में। और सत्रह सौ बानवे में जो है श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी टीपू सुल्तान से। किसने किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, मराठा आंग्ल युद्धों के दौरान निम्न में से कौन सी संधि सबसे अंत में संपादित हुई थी? कौन सी संधि सबसे अंत में हुई थी? सिंधिया के साथ ग्वालियर की संधि, होलकर के साथ मंदसौर की संधि, बाजीराव द्वितीय के साथ पूना की संधि, सिंधिया के साथ सूरजी अर्जुन गांव की संधि। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, होलकर के साथ मंदसौर की संधि। तो होलकर के साथ जो है मंदसौर की संधि कब हुई थी? जनवरी 1818 ईस्वी में हुई थी ये। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, किस मुगल सम्राट ने तंबाकू के प्रयोग को निषिद्ध किया था? कौन सा मुगल सम्राट था जो तंबाकू के प्रयोग को निषिद्ध किया था? ये था जहांगीर। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, जहांगीर। तो ये तंबाकू का अगर देखा जाए तो भारत में जो तंबाकू की खेती की शुरुआत किए थे पुर्तगालियों ने किया था। कब किया था? 1605 ईस्वी में, जिसे मुगल सम्राट जहांगीर ने बड़ी कड़ाई से जो है 1617 ईस्वी में जो है निषिद्ध कर दिया था। और घोषणा की थी जहांगीर ने कि जो कोई तंबाकू का सेवन करेगा उसके दांत तोड़ दिए जाएंगे, ये घोषणा किया था जहांगीर ने। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, विख्यात पुस्तक हम जामना हमजा नामा है। विख्यात पुस्तक हमजा नामा जो अकबर के आदेशानुसार अभूतपूर्व रूप से बड़े पटल पर चित्रित की गई थी, मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई थी? किस भाषा में लिखी गई थी? हमजा नामा ये है तुर्की में, अरबी में, फारसी में या आटोमन तुर्की में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, फारसी में। किस भाषा में लिखी गई थी? फारसी भाषा में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ख्वांद मीर के हुमायूंनामा में अहल ए मुराद की चर्चा कुछ लोगों के समूह के रूप में है, वे निम्नलिखित में से कौन हैं? तो वे कौन हैं? तो वे हैं संगीतकार, नर्तक और नृत्यंगनाएं। डी आंसर इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्न में से मराठों में से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? इसका राइट आंसर ये होगा, मराठा आंदोलन ने शाहजी द्वारा उड़ीसा में एक वास्तविक स्वतंत्र राज्य की स्थापना का आरंभ किया, ये सही नहीं है। इसके अलावा पेशवा के पद बाजीराव जो है 1720 में आरूढ़ हुआ था, ये सही है। और मराठों द्वारा राजस्थान दोआब के कुछ भाग एवं पंजाब पर आधिपत्य प्रयत्न 1741 में किए गए, ये भी सही है।
और मराठा आंदोलन मराठा सरदारों के नेतृत्व में होने वाला एक आंदोलन था, ये भी सही है। तो ये पहला जो है आपका इसमें गलत है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, दिया इसमें निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित नहीं है ये पूछ रहा है इसमें। तो हुमायूंनामा गुलबदन बेगम ये तो सही है। तबकात अकबरी निजामुद्दीन अहमद ये भी सही सुमेलित है। पादशाहनामा अब्दुल हमीद लाहौर ये भी सही है। फुतुहात ए आलमगिरी, तो फुतुहात ए आलमगिरी जो है मिर्जा मोहम्मद काजिम का नहीं है, ईश्वरदास नागर का है। तो ईश्वरदास नागर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, दिया है निम्न कथनों पर विचार करना है और कौन सा इसमें सही है। दिया है एतमाद खान ने जो गुजरात के मोहम्मद शाह तृतीय का एक अमीर था, अकबर को गुजरात के मामले में हस्तक्षेप करने का निमंत्रण दिया था, सही है। दूसरा दिया है जब हकीम मिर्जा की मृत्यु हुई तब काबुल का प्रदेश मुगल साम्राज्य में समाहित कर दिया गया तथा मान सिंह को उसका गवर्नर नियुक्त किया गया, ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, अठारह का एक और दो इसमें दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, बाबर की दिल्ली विजय के समय किसकी चित्रशैली तत्कालिक प्रेरणा देने वाली थी? तो दिया है मंसूर, सैयद अली, बिहजाद या मस्किन की, मिस्किन की। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, बिहजाद की। तो किसकी चित्रशैली तत्कालिक प्रेरणा देने वाली थी? बिहजाद की। तो बेहजाद की जो चित्रकृतियां थी वो आलोचनात्मक अध्ययन था और बेहजाद को चित्रकारों, चित्रकारों में जो है अग्रणी माना जाता था बेहजाद। क्वेश्चन नंबर बीस है, जहांगीर के शासनकाल में भारत में स्थापत्य की पहली उपलब्धि उसके पिता के मकबरे का निर्माण था। यह कहाँ बनवाया गया था? लाहौर में, शिकोहाबाद, सूरत में या सिकंदरा में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, सिकंदराबाद। सिकंदराबाद आगरा में ही पड़ता है, आगरा से पाँच मील की दूरी पर है ये। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, निम्न में से किसने औरंगजेब के शासनकाल में व्यंग काव्य की रचना की थी? औरंगजेब के शासनकाल में व्यंग काव्य की रचना की थी। दिया है सौदा या जाफर जटल्ली या गनी कश्मीरी या मुल्ला दाऊद। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, जाफर जटल्ली। कौन था? जाफर जटल्ली थे। औरंगजेब के शासनकाल में व्यंग काव्य की रचना किया था जाफर जटल्ली ने। जटल्ली दिया है यहाँ पर, इसका नाम अगर देखा जाए तो सही है, जट लक्ष्मी नाम था इसका।
क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्न यंत्रों या पद्धति पर विचार करना है इसमें, और उपयुक्त में मुगलों को मालूम नहीं थे। कौन सी पद्धति मुगलों को मालूम नहीं थी ये पूछ रहा है इसमें। बहुतकली चक्र, तोड़ेदार बंदूकें, पवन चक्की एवं पवन चक्की कोयले के ईंधन के रूप में प्रयोग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, बहुतकली चक्र और कोयले के ईंधन के रूप में प्रयोग, ये इनको मालूम नहीं था। इसके अलावा जो है तोड़दार बंदूकें और पवन चक्की या पवन चक्की इनको मुगलों को मालूम था। तो डी आंसर हो जाएगा एक और चार इसमें। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, मंदिरों से संबंधित निम्न लक्षणों पर विचार करना है। उपरोक्त में से कौन सा लक्षण जो है विजयनगर मंदिरों में पाए जाते थे? गोपुरम, कल्याण मंडप, अलंकृत स्तंभ व छतें, स्तंभों के नीचे कर्ण सज्जा। तो इसमें कौन सा लक्षण विजयनगर के मंदिरों में पाया जाता था ये पूछा जा रहा है। तो इसमें सभी लक्षण जो है विजयनगर मंदिरों में पाए जाते थे। एक दो तीन चार सभी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, नीचे दिए गए राज्यों में से किस राज्य ने कामता राज्य की पंद्रहवीं शताब्दी में उनके पतन के बाद जगह ली? खासियों ने, गारों ने, अहोम ने या कूच बिहार ने? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, कूच बिहार ने। कूच बिहार। तो कामता राज्य जो वर्तमान में उत्तरी बंगाल में है, उत्तरी बंगाल का कूच बिहार जिला है वर्तमान के अगर देखा जाए तो इस राज्य को पंद्रहवीं शताब्दी में बंगाल के मुस्लिम शासकों की सहायता से जो अहोमों ने प्रतिस्थापित किया था, लेकिन इसके पतन के बाद जगह कौन लिया था ये पूछ रहा है इसमें, तो कूच बिहार ने जगह लिया था। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला। एक तरफ मुद्रा, एक तरफ मुद्रा प्रसार करने वाला क्षेत्र है। तो पगोडा मुद्रा प्रसार क्षेत्र कहाँ पर था? विजयनगर में। महमूदी मुद्रा कहाँ पर था प्रचार क्षेत्र? गुजरात में था। मुजफ्फरी मुद्रा कहाँ पर था? मालवा में। सिकंदरी मुद्रा कहाँ पर था? उत्तर भारत में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, सही सुमेलित है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।